हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी अच्छे से कर पा रहे होंगे। देखिए, delhi police driver के बारे में बहुत सारे बच्चे परेशान हैं कि कब रिजल्ट आने वाला है, कब रिजल्ट नहीं आने वाला है। तो बच्चों, delhi police driver के बारे में यहाँ पे बात करने वाले हैं हम। देखिए, delhi police driver का अभी फ़िलहाल के टाइम में जो डेट आने वाली है, अभी बता रहे हैं कि डेट जो अभी है, तो अभी ऑफिशियल नोटिस कोई आया नहीं है। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एक गुप्त सूचना मुझे मिली है जो Delhi police head constable minister है, उसने मुझे जो दी है, उसने बोला कि जनवरी के पहले हफ्ते में आपका रिज़ल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा। तो delhi police का जो पहले हफ्ता है, पहले हफ्ते में आपका रिज़ल्ट जो है जारी होने का पूरी पूरी संभावना है। तो अपनी तैयारी बरकरार रखिए। जो बच्चे अपनी तैयारी नहीं कर पा रहे हैं, वो ज़्यादातर मतलब ये सोच रहे हैं कि हमारा सिलेक्शन होगा नहीं होगा, कितनी मेरिट जाएगी कितनी नहीं जाएगी। भाई बिल्कुल गलत सोच रहे हो आप। मेरिट तो जितनी भी जाएगी जाएगी, लेकिन अपना सिलेक्शन क्यों ख़राब कर रहे हो? अगर आपका आपका सिलेक्शन हो जाता है, आपका नंबर आ जाता है, तो आप उस टाइम पे फिजिकल की तैयारी करोगे क्या, या उस टाइम पे ट्रेड टेस्ट की तैयारी करोगे आप, या अपने ड्राइविंग टेस्ट की तैयारी करोगे? तो भाई उससे पहले ही अपनी तैयारी रखिए, क्योंकि जनवरी के हो सकता है जनवरी के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट आ जाए। जनवरी के फर्स्ट वीक में रिजल्ट आ जाएगा और छब्बीस जनवरी के बाद आपके फिजिकल चालू हो जाएंगे। क्योंकि मैंने आपको बताया था कि चालीस से पैंतालीस दिन का टाइम देते हैं वो फिजिकल के लिए, चालीस से पैंतालीस दिन का टाइम मिलेगा आपको। तो उससे जनवरी के पहले हफ्ते में या दिसंबर के लास्ट में आपका जो है रिजल्ट आने वाला है। ये कंपल पक्का कंपलसरी है, क्योंकि जो मैं आपको बता रहा हूँ ये एक मोस्ट इम्पोर्टेंट खबर है आपके लिए कि आपका रिज़ल्ट जो है जनवरी या दिसंबर के पहले लास्ट वाले में या जनवरी के पहले हफ्ते में आपका रिज़ल्ट जो है जारी कर दिया जाएगा SSC के थ्रू। और इसके बाद delhi police कंडक्ट कराएगी आपकी फिजिकल और आपकी जो मेरिट वगैरह बनेगी, आपका जो ड्राइविंग टेस्ट होगा वो सब delhi police कराएगी delhi police driver के लिए। और मिनिस्टर का भी आपका मतलब एक दो दिन के बीच आपके सारे रिजल्ट आने वाले हैं यहाँ पे। दिसंबर का लास्ट में नहीं कह सकता, लेकिन जनवरी का पहला, जनवरी के फर्स्ट वीक में आपका जो है रिजल्ट आपको देखने को मिल जाएगा पक्का। और अपनी तैयारी रखिए बच्चों, तैयारी मत छोड़ना, क्योंकि तैयारी छोड़ दी आपने तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। क्योंकि बहुत सारे बच्चे अपना माइंड डाइवर्ट कर दिया है दूसरी तरफ कि अभी रिजल्ट नहीं आ रहा तो चलो दूसरी चीज़ कर लेते हैं। तो भाई बहुत गलत कर रहे हो आप। अगर आपको लगता है कि हमारे नंबर ठीक हैं और आपको ये लगता है कि नॉर्मलाइजेशन में आपके नंबर हो जाएंगे, नॉर्मलाइजेशन की वीडियो मैंने बना दी है, वहाँ जाके देख सकते हैं आप कि आपका नॉर्मलाइजेशन कितना मिलने वाला है। बहुत सारे बच्चों को नॉर्मलाइजेशन का पता नहीं है। हार्ड शिफ्ट और आपकी ईजी शिफ्ट दोनों देख लेनी है। तो ज़्यादातर मैं बताऊंगा जिसके पहला पेपर हुआ है शुरुआत में उन्हीं के नंबर बढ़ने के चांसेस ज़्यादा। तो अपनी तैयारी पर रखिए। तो thank you for watching this video. Video पसंद आई तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद।